नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? प्रधानमंत्री मोदी जी का यूरोप दौरा चल रहा है, पहला फेज है। जर्मनी गए, फिर पहुँचे Denmark. अभी के लिए Denmark पहुँच चुके हैं और Denmark की जो प्राइम मिनिस्टर है मेटे फ्रेडरिक्सन, उसके घर में गए मोदी जी और वहाँ पे जो Denmark के प्रधानमंत्री थी वो मोदी जी को अपना पूरा घर दिखा रही। देखिए डिग्नेटरीज इस प्रकार से दूसरे देश के जो आए हुए डिप्लोमेट्स हैं, डिग्नेटरीज उनको ग्रीट करते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर हमारा कोई डिप्लोमेट सीनियर सिविल सर्वेंट जाता तो Denmark का सिविल सर्वेंट उसको अटेंड करता। यहाँ पे पीएम गए हैं तो खुद Denmark की पीएम अटेंड करनी है और अपना घर उनको दिखा रही है। अब यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी के पीछे आपको एक पेंटिंग नजर आ रही है। ये जो पर्टिकुलर पेंटिंग है ये एक Pattachitra painting है और ये Pattachitra painting खुद मोदी जी ने Denmark की पीएम को गिफ्ट की थी जब ये पिछली बार इंडिया आई थी। तो अब इस रिस्पेक्ट में रिसेंटली बहुत सारे जो बीजेपी के लेजिस्लेटर्स हैं वो वहाँ पे ट्विटर पे ट्वीट कर रहे हैं और इंडिया की सॉफ्ट पावर की बात कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको धर्मेंद्र प्रधान जी का ट्वीट दिख रहा है, India soft power and Odisha treasure in the form of Pattachitra painting adorns the Denmark PM Frederiksen's residence. He gave the tour of her residence to Honorable Narendra Modi ji and showed the painting gifted by Modi during her last India visit. तो अब ओवरऑल इस न्यूज का सिग्निफिकेंस क्या है? न्यूज का सिग्निफिकेंस सिर्फ इतना है दोस्तों कि Pattachitra painting news में, तो कल की डेट में किसी भी एग्जाम में अगर आपसे Pattachitra painting के बारे में पूछा जाता है तो वो फिर हिस्ट्री का सवाल नहीं होगा, वो करंट अफेयर्स का ही सवाल होगा। अगर करंट अफेयर्स में कोई हिस्टोरिकल चीज न्यूज में आ रही है तो पूरे चांसेस है कि वो किसी भी एग्जाम में, चाहे यूपीएससी हो, पीसीएस हो, आपसे पूछी जा सकती है। उस केस में ये मत बोलिएगा कि यार ये तो Medieval History का है या एंशिएंट हिस्ट्री का है, नहीं, वो करंट अफेयर्स का ही है। करंट अफेयर्स से जो को रिलेटेड चीजें हैं हिस्ट्री की, वो हिस्ट्री की चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो इस न्यूज के कंटेक्स्ट में अब हम ये जानते हैं कि ये Pattachitra painting होती कहाँ है, है कहाँ की, तो ओडिशा की फोक पेंटिंग है। इस पेंटिंग्स के बारे में मैं आपको कुछ ही जानकारी दूँगा, क्योंकि देखिए इस प्रकार की बहुत सी पेंटिंग्स हैं इंडिया के अंदर, अब सारी पेंटिंग के बारे में तो आप जान सकते नहीं हो। तो ओडिशा की जो Pattachitra painting है, यहाँ पे पिक्चर को पेंट किया जाता है एक पीस ऑफ क्लॉथ के ऊपर, कपड़े के उसके ऊपर पेंट किया जाता है। आज की डेट में सिल्क के कपड़े के ऊपर, अलग-अलग प्रकार के कपड़ों के ऊपर पेंटिंग को पेंट किया, तो एक प्रकार की क्लॉथ पेंटिंग है, ये याद रखिएगा। फिर आप देखो तो श्री जगन्नाथ और जो टेंपल ट्रेडिशंस है पुरी में, ओडिशा के पुरी में जो जगन्नाथ टेंपल से रिलेटेड ट्रेडिशंस हैं, वहाँ पे जो पर्टिकुलर पेंटिंग है वो काफी फेमस रही है और 12वीं शताब्दी में इसका लगभग उदय हुआ है। इसमें दस अवतार पत्ती, मतलब लॉर्ड विष्णु जी के जो 10 इनकारनेशंस हैं, 10 अवतार हैं, फिर पंचमुखी लॉर्ड गणेश को एक 5 हेडेड पांचमुखी डीटी दिखाना, इस प्रकार की बहुत सी थीम्स इसमें फेमस है। जैसे कृष्ण लीला, जगन्नाथ जी को यहाँ पे लॉर्ड कृष्णा की तरह दिखाया गया, थिया बदिया, टेंपल ऑफ जगन्नाथ का डिपिक्शन, तो इस प्रकार की चीजें हैं। बहुत डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूं, काम की चीजें बता रहा हूं। श्री जगन्नाथ टेंपल ट्रेडिशन से रिलेटेड है, क्लॉथ के ऊपर की जाती है, 12वीं शताब्दी जितनी पुरानी है। नेचुरल सब्सटेंसेस का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, कोई मैन मेड डाई को यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जाता इस पेंटिंग के लिए।
इस पेंटिंग की सबसे खास बात पता है क्या है? इनकी जो आईज बनाई जाती है यहाँ पे भगवान की, वो बहुत चौड़ी बनाई जाती है, एलोंगेटेड आईज बनाई जाती है। जैसे अगर आप यहाँ पे आईज देखो तो आईज आपको बड़ी बड़ी मोटी मोटी दिखाई जा रही है। तो ये एक पर्टिकुलर फीचर है इस पेंटिंग का। प्लस इस पेंटिंग का जो बॉर्डर होता है, अगर आप यहाँ पे नीचे की तरफ भी देखो, यहाँ पे तो पेंटिंग का एक छोटा सा हिस्सा है, तो पेंटिंग का जो बाहर का बॉर्डर होगा वो बॉर्डर हमेशा फूल पत्तियों के डिजाइन से बनाया गया होगा। तो जो इसका बॉर्डर होता है इन पेंटिंग्स का, वो फ्लोरल डिजाइन से बनाया हुआ होता है, फूल पौधे पत्तियां उसमें दिखाई जाती हैं। और चूंकि यहाँ पे जो डीटी है जिसकी फोटो यहाँ पे पेंटिंग बनाई जा रही है, जिस भी ह्यूमन फिगर की पेंटिंग बनाई जाती है, उनकी जो आंखें हैं वो बहुत इलोंगेटेड चौड़ी करके दिखाई जाती हैं। तो ये जो पेंटिंग्स में फिगर है वो स्टार्क इमोशन, सीरियस इमोशंस, आप कह लो बिल्कुल प्रिसाइज इमोशंस को पोर्ट्रे करते हैं। तो ये ओवरऑल इस पर्टिकुलर Pattachitra painting के बारे में हमने एक बेसिक इन्फो यहाँ पे ली। एक छोटा सा फैक्ट मैंने आपको बताया, एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए बेसिकली एग्जाम्स में आपको कौन कौन सी चीजें पकड़नी है, कौन सी चीजें नहीं पकड़नी है, ये छोटी छोटी वीडियो में आपको बता देता हूँ। Have a great day friends, good bye. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। If possible click the join button, and join button नहीं दबा सकते तो सुपर thanks दबा के हेल्प कर सकते हैं। Have a great day friends, good bye. Video को लाइक और शेयर करिएगा इसके एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए।